आज हम पहले वाले हैं चैप्टरा नमबर 10 जिसका नाम है डक बिल्ड प्लैटिपस यहाँ प्लैटिपस क्या है प्लैटिपस एक एनिमल है जिसका माउथ डक की तरह होता जिसकी जैसे डक की चोंच होती है बीक होती है एक तम फ्लैट छोड़ी सी उसी तरह इसका भी माउथ होता है इसने इसका नाम रखा गए डक बाइल्ड प्लैटिपस तो चले हम इस चैप्टर को शुरू करते हैं वेलकम तू दा वॉल्ड ऑफ डक बिल्ड प्लैटिपस अब यहां हमारा वेलकम कर रहे हैं कि डक बिल्ड प अब इस लाइन में हमें समझा रहे हैं कि डक बिल्ड प्लैटिपस है वो कहां रहता है उस्ट्रेलिया में रहता है जो कि फ्रेश वाटर से बाहर आता है अपना घोसला बनाने के लिए जो प्लैटिपस है वो एक कौनसी कैटेगरी में आता है वो एनिमल्स के कैटेगरी में आता है यह आता है हमारा amphibian की category में amphibian animals कौन से होते हैं ऐसे animals जो पानी के अंदर और जमीन पर दोनों पर आसानी से रह सकते हैं उन्हें amphibian बोलते हैं जैसे crocodile पानी में भी रह सकता है जमीन पर भी रहता है frog पानी में भी रह सकते हैं और जमीन पर भी रह सकते हैं तो ऐसे ही जो platypus है वो amphibian है अब आगे बढ़ते हैं हम जो amphibian है वो पानी में रहता है लेकिन वो अपना गौसला कहां बनाता है अब सम्नीन पर बट इट रिटेंस इट्स लग और वाटर इंट रिटेंस तो स्ट्रीम और पॉंज लेकिन जब इसको भूग लगती है तो वो कहां जाता है पानी में चला जाता है क्या खाने फिश खाने स्नेल खाने श्रिम्स खाने जो platypus है उसकी पैडल चैसी पूंच होती है जो उसे पानी में तेरने में हैल्प करती है इट हैस ता बॉड़ी ऑफ अनादर and a flat bill and waved feed like that of duck और उसकी जो body होती है वो कैसी होती flat body होती है और उसकी feed feed means जो उसका मूँ होता है जहां से वो खाना खाता वो कैसी होती है duck की तरह यह आप देख रहे हैं जो चोच की तरह जैसे duck का face होता है ऐसे इसकी mouth होता है when it was first discovered and sent to England जब इसे पहली बार देखा गया और England भीचा गया people thought that it was a stuffed animal people क्या बोलते थे वो बोलते थे कि एक stuffed animal है stuffed animal means the most remarkable feature in the predipus is that although it is a mammal it is eggs और जो सबसे जो देखने वाला इसमें जो feature है खासियत है वो क्या है यह है तो एक mammal लेकिन वो अंडे भी देता है mammal अब यहाँ पर mammal आ रहा mammal कौन से animals होते हैं mammals वो animals होते हैं जो eggs नहीं देते जो अंडे नहीं देते वो अपने babies को directly birth करते हैं means जर्म देते हैं बेना अंडे के और जो अंडे देते हैं ऐसे animals ऐसे words जो अंडे देते हैं वो मैमल के category में यहीं आती तो लेकिन जो platypus है वो एक animal है Mostly animal mammals होते हैं अunting मलिक गभी अंडे नहीं देते कौन देते हैं जो birds होते हैं, पक्षी होते हैं, उनने वाले, वो end देते हैं, लेकिन ये तो जमीन पर रहता है, पाने में भी रहता है, तो ये जो mammal है, platypus है, वो अंडे भी देता है, आगे दिखते हैं, in fact, it seems the duck built platypus like a fairy tale creature, जो duck built platypus है, वो कैसा दिखाई देता है, fairy tale creature, fairy tale means, जो परियों की कहानी में, जो animals की दिखाई जाते हैं, जो character दिखाई जाते हैं, उनकी तरह दिखाई देता है, the platypus can also be dangerous, platypus dangerous भी होता है, the male uses poison for self-defense, इनके अन्दर जहर होता है, जो खुद की रक्षा के लिए काम करता है, जो खुद की रक्षा के लिए उसे यूस करते ह it has spurs on its hind feet which contain poison, इसके जो पैर होते हैं, नीचे के तलवे होते हैं, उसमें एक spurs, spurs means एक नुकीले कुछ-कुछ पाट होता है, नुकीले जिसे हम रोम बोल सकते हैं, नुकीले नाकुन की तरह, नुकीले जो अपनने सुई देखा हो, पिंच की तरह, इस ताइप के पैरों के नीचे होते हैं, जिसमें poison होता है, अगर वो हम पर पढ़ जाए तो poison हमारे body can well fell जाता है, its fur allow its to swim in the water as cold as 0 degree Celsius, उसके जो fur हैं, फर में उसके बोडी को बर जो रूम हैं, जो बाल हैं, वो उसको help करते हैं, पानी में, तेरने में, प्लेटिपस की एक खसियत है, पाने कितना भ प्लेम नहीं होती है, it digs a buru in the ground to build it nest, और वो अपना घौसला बनाने के लिए, जमीन के अंदर बिल खोथता है, it has a strong shoulder muscles to help it dig these burus, और जो उसके कंदे हैं, shoulders हैं, जो muscles हैं, वो रूम होती हैं, वो help करते हैं, उसकी burus means, जो बिल होते हैं, उसको खोथने में, बट एक्च्वली तब प्लेटिपस अंदर गर्सीन, दे एंटिटर, अलोंग विद अधर मर्सुपियर्स लाइक कंगारू, बेक अप्ट प्लेटिपस हैं, वो अपने बच्चे को बिढ़ता है, आपने कंगारू देखा होगा, कंगारू के फ्रेंट जो पार्ट होता है, उसमें एक पाउच की तरह, एक पॉकेट की तरह होता है, जिसमें वो अपने बच्चे को बिढ़ता है, कंगारू के खासी होते हैं, जब उसके बच्चे होते हैं, तो पूरे प्रॉपर से जन्म नहीं लेते हैं, मतलब जिस तरह एनिमल्स में, या हुमन बींग में बच्च जन्म लेता है, तो पूरा बच्चे की रूप में दिखाई देता है, लेकिन जो कंगारू होता है, उसका बच्चा पूरा बन ही नहीं पाता है, उससे पहले वो अपने बच्चे को जन्म देता है, उसके बाद वो उस पाउच में, अपने बच्च के अंदर जो पाउच होत यह जिससे उसका जो बच्चा होता है वो ग्रोथ करता है एप लेटिपस टांट यह तरही द और गांतों है जो प्लाईपस से तीथ नहीं होते दाथ नहीं होते लेकिन वह अपना खाना आसानी से है इट ज़ ne i guys do तो छोपहते हैं वन चाइब शाननी सेhehe मिट्टी है उसके खाने को चावाने में उसकी हेल्प करती है इट एट्स देम अलॉंग विद फूर्टु हेल्प इट्छी हो और जो मिट्टी वो खाता है अपने खाने के साथ उसे भी वो निगल जाता है उसे भी खा जाता है So that is a platypus तो इस तरह ये platypus है one of nature's most unusual creature हमारी प्राकरती का एक अनुखा creature तो हमने platypus के वारे में पढ़ लिया है अब इसके next वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले है इसकी exercise